नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुरेंद्र कुमार और आप देख रहे हैं स्मार्ट टेक्निकल चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण का पेमेंट स्टेटस कैसे देखते हैं और fto tracking से आप कैसे पता कर सकते हैं आपको पैसा कितना मिला है और कितने तारीख को कितना पैसा आपके अकाउंट में आया है, ये सब जानकारी आप निकाल सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं इस तरह का वीडियो नए नए ला, लाता रहता हूं। तो सबसे पहले प्रधानमंत्री आवास ग्रामीण योजना का पेमेंट स्टेटस चेक करने के लिए मोबाइल में गूगल या क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और सबसे पहले यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करके इसको डेस्कटॉप साइड कर लेना है। यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है, उसके बाद में इसको डेस्कटॉप साइड कर लेना है। अब ये जो गूगल ब्राउज़र है वह डेस्कटॉप साइड हो चुका है। अब आपको सिंपली इसमें सर्च में टाइप कर देना है I A Y dot N I C dot in, ठीक है, इतना लिख करके और सिंपली आपको सर्च कर देना है। सर्च कर देने के बाद अब आपके सामने में एक नया पेज खुल के आ जाता है। अब अब आपको यहाँ पर ये यहाँ पर ये जो अलर्ट का जो सिंबल है इसको काट देना है और यहाँ पर आपको मिल जाता है आवास सॉफ्ट। इस आपको सिंपली यहाँ पर आवास सॉफ्ट के ऊपर में एक बार क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाता है। अब आपको यहाँ पर ऊपर में देख सकते हैं, यहाँ पर डाटा एंट्री, उसके बाद है रिपोर्ट, उसके बाद है fto tracking. तो आपको क्या करना है, यहाँ पर रिपोर्ट का जो ऑप्शन है इसके ऊपर में एक बार क्लिक कर देना है। रिपोर्ट के ऊपर में क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने में फिर से एक नया पेज खुल के आ जाता है। अब आपको यहाँ पर ये इस पेज को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और यहाँ पर आपको मिल जाता है, यहाँ पर यहाँ पर S E double C report, ये वाला जो ऑप्शन है, यहाँ पर S E double C reports आपको यहाँ पर चार नंबर में मिल जाता है। Category wise S E S E double C data verification summary, आपको ये चार नंबर वाला पर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने में यहाँ पर ये ministry of rural development pradhan mantri awas yojana ग्रामीण का डैशबोर्ड खुल के आ जाता है। अब आपको यहाँ पर स्टेट का नाम इसको सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका स्टेट है उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पर बिहार को सेलेक्ट कर लेते हैं। बिहार को सेलेक्ट कर लेने के बाद अब आपके सामने में यहाँ पर ज़िला का नाम पूछा जाएगा, तो आपका जो इसमें से ज़िला है वह ज़िला इसमें मिल जाएगा, वह ज़िला को सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पर ज़िला का नाम सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद में यहाँ पर ज़िला का नाम सेलेक्ट कर लेने के बाद अब आपको यहाँ पर ब्लॉक का नाम सेलेक्ट कर लेना है।
तो चलिए हम अपना ब्लॉक का नाम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। और ब्लॉक का नाम सेलेक्ट कर लेने के बाद अब आपके आपको ग्राम पंचायत का नाम दे देना है। ये प्रोसेसिंग ले रहा है, कुछ समय वेट आपको कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अब चार नंबर में यहाँ पर पंचायत, ग्राम पंचायत का नाम सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ यहाँ पर हम ग्राम पंचायत का नाम सेलेक्ट कर लेते हैं। ग्राम पंचायत का नाम सेलेक्ट कर लेने के बाद अब आपको ये जो कैप्चा है, ये कैप्चा को <clears throat> यहाँ पर आपको फिल कर देना है, यानी नाइन्टी टू माइनस टेन, तो घटा करके जितना बचता है उतना इसमें फिल कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर फिल कर देते हैं। यहाँ पर कैप्चा को फिल कर देने के बाद यहाँ पर आपको सबमिट का जो ऑप्शन है इसके ऊपर में एक बार आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने में यहाँ पर प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण का लिस्ट खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, अपना नाम इसमें से सेलेक्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको देख, यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट का नेम मिल जाता है, ब्लॉक का name, panchayat name, registration number, beneficiary name. और यहाँ पर आपको बेनिफिशरी नेम के बाद यहाँ पर यहाँ पर आपको father name, mother name, category और प्री प्रायोरिटी यहाँ पर ये सब मिल जाता है। तो इसमें से आपका नाम, आपका जो भी नाम है वह इसको इसमें से देख लेना है। और ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर है आप इसको मान लीजिए जैसे आपका नाम यहाँ पर ये प्रमीला देवी और पति यहाँ पर अवधेश दास, तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर के ऊपर में एक बार क्लिक कर देना है। ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर है क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद अब आपके सामने में सारी डिटेल खुल के आ जाता है। अब आपको यहाँ पर देख सकते हैं बेनिफिशरी डिटेल्स आपको सबसे पहले यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ पर बेनिफिशरी डिटेल्स में यहाँ पर देख सकते हैं state, district, block, panchayat, village. और यहाँ पर और थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं, उसके बाद में यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स आपको मिल जाता है और डेट ऑफ बर्थ, ये सब जानकारी आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर बैंक का डिटेल्स आपको मिल जाता है, कौन से बैंक में खाता है इनका और कौन से बैंक के अकाउंट में पैसा गया है, ये सब जानकारी यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं इंस्टॉलमेंट, तो यहाँ पर आपको मिल जाता है ऑर्डर सीट डिटेल्स। उसके बाद यहाँ पर मिल जाता है आपको एफ टी ओ डिटेल्स, ठीक है। और यहाँ पर आपको यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर आपको मिल जाता है एफ टी ओ डिटेल्स में आपको इंस्टॉलमेंट आपको कितने कितने बार आपको पैसा मिला है ये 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 जानकारी यहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर्स मिल जाएगा, उसके बाद अमाउंट मिल जाएगा, एस एफ टी ओ नंबर, उसके बाद पेमेंट। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर रिफंड स्टेटस है तो यहाँ पर रहेगा, तो रिफंड अगर किया हुआ रहेगा तो यहाँ पर मिल जाएगा, और नहीं है तो इसलिए यहाँ पर नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर इनको तीन बार पैसा मिल चुका है, पचास, चालीस और तीस। तो यहाँ पर एक लाख बीस हज़ार रुपया इनको मिल चुका है। तो यहाँ पर कितने तारीख को पैसा मिला है ये सब जानकारी यहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर देख सकते हैं पेमेंट का डेट यहाँ पर आपको मिल जाता है, जो कितने तारीख को पैसा मिला है। तेईस छः दो हज़ार सत्रह को मिला है पचास हज़ार, उसके बाद बारह बारह दो हज़ार सत्रह को मिला है चालीस हज़ार, उसके बाद चार छः दो हज़ार अठारह को मिला है तीस हज़ार। तो कुल मिलाकर के एक लाख बीस हज़ार रुपया इनको मिल चुका है। तो स, यहाँ पर आपको अगर इसमें इसमें अगर आपका पैसा नहीं बताता है तो क्या करना है, ये जो एफ टी ओ नंबर है इसको कॉपी कर लेना है, ठीक है। इसको एफ टी ओ ट्रैकिंग कैसे करते हैं, इसको एफ टी ओ नंबर को इसको इसको कॉपी कर लेना है और यहाँ पर एफ टी ओ नंबर को ट्रैकिंग करके और आपको हम चेक करके बताते हैं। जैसे मान लीजिए इसको हम कॉपी करते हैं तो यहाँ पर कॉपी का ऑप्शन आ जाता है, इसको कॉपी कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर ये बैक जा कर के होम होम पेज में इस होम पेज में चले जाते हैं, इसको बैक कर दिए हैं। और यहाँ पर आपको मिल जाता है ये जो थ्री लाइन है, इसके ऊपर में एक बार आपको क्लिक कर देना है। ये थ्री लाइन है, इसके ऊपर में क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपको आवास सॉफ्ट के ऊपर में क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर एफ टी ओ ट्रैकिंग का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर में क्लिक कर देना है। और इसमें आपको अगर एफ टी ओ नंबर यहाँ पर पेस्ट कर देना है। एफ टी ओ नंबर यहाँ पर पेस्ट कर देने के बाद यहाँ पर P F M S I D अगर है तो दे दीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए, छोड़ देना है। उसके बाद में ये जो कैप्चा है, ये कैप्चा को इस बॉक्स में फिल करके और सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पर हम कैप्चा को फिल कर देते हैं, चौहत्तर जीरो छः। तो यहाँ पर चौहत्तर जीरो छः डाल दी है। उसके बाद में यहाँ पर सबमिट के ऊपर में क्लिक कर देना है। सबमिट के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने में इस तरह का अगर आप, आपके सामने में यहाँ पर आ जाता है तो आपको पैसा एफ टी ओ ट्रैकिंग हो चुका है, मतलब आपका पैसा चला गया है आपके बैंक अकाउंट में। तो ये सही सही का जो टिक लगा हुआ है इस तरह से आप चेक कर सकते हैं।
तो यहाँ पर देख सकते हैं जो पूरा यहाँ पर मिल जाता है F T O sent to P F M S इक्कीस छः दो हज़ार सत्रह। उसके बाद में यहाँ पर F T O receive at P M F M S इक्कीस छः दो हज़ार सत्रह। ये हरा हरा रंग का ये सब आपके सामने में यहाँ पर इस तरह का पेज आ जाता है। तो यहाँ पर फुल गारंटी है जो आपका पैसा जो है बैंक अकाउंट में चला गया है। आप बैंक अकाउंट में जा कर के आप पैसा ला सकते हैं। अगर आपका एफ टी ओ नंबर यहाँ पर कॉपी करने के बाद, यहाँ पर पेस्ट करने के बाद अगर ये चीज़ नहीं बताता है, कुछ और बताता है, तो आपका पैसा नहीं आएगा। तो इस तरह से आप fto tracking चेक कर सकते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं इस तरह का वीडियो नया नया लाता रहता हूँ। धन्यवाद।